तो यहाँ पर आज की इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं how to improve your RAM management. तो यहाँ पर हमारे चैनल के काफ़ी सारे दर्शकों ने हमें पूछा है कि भाई हम कैसे अपने ram management को इम्प्रूव कर सकते हैं हर डिवाइस के लिए। Realme C eleven तो है बट अदर डिवाइस के लिए भी आप बताओ। तो यहाँ पर आज का ये ट्रिक्स काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसको अगर देखते हैं तो यार आप सभी फ़ोन में लगभग अपने ram management को इम्प्रूव कर सकते हैं और हाँ रिजल्ट आपको ज़रूर से देखने को मिलेगा। तो अगर वीडियो को अंत तक देखते हैं तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो चलिए यार वीडियो को बिना किसी देरी के करते हैं स्टार्ट। और स्टार्ट करने से पहले चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, उसके साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना और हाँ वीडियो को लाइक कर देना, पहले से ही बता रहा हूँ क्योंकि आप ट्रिक्स ट्रिक्स देखने पर ही खो जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम पहले जाएंगे अपनी सेटिंग पर और यहाँ पर हमें क्या क्या करना है वो आगे बताते हैं आपको। तो बेसिकली यहाँ पर हम आते हैं सेटिंग पर और यहाँ पर हम जाएंगे अपने अबाउट फ़ोन पर, जहाँ पर हमें बिल्ड नंबर दिखाई देता है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें टैप करते रहना है और यहाँ पर अभी मैंने डेवलपर ऑप्शन को पहले ही ऑन करा है और इसको ट्राई कर रहा था, तो यार मुझे यहाँ पर अभी ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर हम एडिशनल सेटिंग पर जाएंगे और यहाँ पर हमारा डेवलपर ऑप्शन ऑन है तो यहाँ पर हमें दिखाई देगा। और यहाँ पर हम जाएंगे अपने मेमोरी पर। तो मेमोरी पर जाने के बाद आप देखेंगे कि यार क्या क्या चीज़ें आपको करनी है। तो यहाँ पर बेसिकली हम अभी नीचे जैसे कि ऑप्शन देख सकते हैं मेमोरी यूज़ का हम सेक्शन देखेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि आपका अगर मेमोरी कम है तो यहाँ पर गाइस आपका जो ram management है ना, मतलब आपने अगर ज़्यादा मेमोरी फुल करके रखा है तो ram management थोड़ी आपको डाउन देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर हम चेकआउट कर लेते हैं ट्वेल्व आवर्स पे हमने ज़्यादा मेमोरी किस पर खर्च की है। तो बेसिकली यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं हमने अपने जो फ्री फायर है उस पर ज़्यादा मेमोरी खर्च की है। तो बेसिकली चलिए इसको अभी बंद कर देते हैं, तो फिर से हम स्टार्ट करेंगे, वैसे कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर हम इन सभी को अब एक एक करके यहाँ पर बंद करेंगे और फिर दिखाते हैं आपको क्या क्या करनी है। तो यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप करके रख देना है ये सभी एप्लीकेशन जो कि आप यूज़ नहीं करते हैं। और यहाँ पर गाइस मैंने एक चीज़ नोटिस करा, सबसे ज़्यादा यहाँ पर सिस्टम ही कंज्यूम करता है, इसीलिए यार सिस्टम को तो अभी बंद नहीं कर सकते, बट जो कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है उन सभी को आप यहाँ पर बंद कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पर जैसे कि फोर्स स्टॉप मैंने कर दिया, जो कि मैं यूज़ नहीं करता वो सभी एप्लीकेशन को मैंने फोर्स स्टॉप कर दिया है। तो ये वाली बात है। तो अभी हम अगले स्टेप पर चलते हैं। तो यहाँ पर हम अभी आ चुके हैं होम पेज पर और यहाँ पर हम अपने फ्री फायर को ओपन करके दिखाते हैं आपको कि यहाँ पर हमारा ram management इम्प्रूव हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर चलिए हम फ्री फायर को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर अभी जैसे कि देख सकते हैं हमने गेम को कर लिया ओपन और यहाँ पर अब दिखाते हैं ram management कैसा हो रहा है। और यहाँ पर अपना डिवाइस भी दिखाएंगे, उससे कोई डरने की बात नहीं है कि यार आप अगर कहते हैं कि यार आपने कोई अदर्स फ़ोन पर ये चीज़ें कराए, तो यहाँ पर प्रूफ के लिए मैं आपको अपना डिवाइस भी दिखाऊंगा। और एक ही डिवाइस पर नहीं, आप ये ट्रिक्स को हर डिवाइस पर यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ram management आपको इस तरीके से मिलेगा। और हाँ अभी चलिए अब जाते हैं अपनी सेटिंग पर और यहाँ पर हम बैकग्राउंड पर फ्री फायर को रख देंगे। तो यहाँ पर चेकआउट ये भी हो जाएगा कि यार हमारा बैकग्राउंड पर वो चल रहा है या नहीं।
तो बेसिकली यहाँ पर चलते हैं अपने सेटिंग पर। तो यहाँ से हमने अभी सेटिंग ऑन कर देना है और यहाँ पर हम जाएंगे अपने अबाउट फ़ोन के सेक्शन पर। और यहाँ पर जैसा कि मैं कहता हूँ कि यार मेरा Realme C eleven device है अभी मेरे पास, तो ये जैसा कि देख सकते हैं आपके सामने प्रूफ है। तो अभी जैसे कि हम फ्री फायर को ओपन करेंगे और ये ओपन होता है या नहीं चलिए देखते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं, हाँ यहाँ पर हमारा फ्री फायर ओपन हुआ है। और हाँ मैंने इसको ट्राई करा था और यहाँ पर गाइस मुझे इम्प्रूवमेंट देखने को मिला था, तो इसलिए मैं ये आपको सजेस्ट करता हूँ आप भी ये ट्राई कर सकते हैं। और जैसे कि मेरा स्टोरेज अभी फुल है बट फिर भी ये वर्क कर रहा है, तो यहाँ पर मैं सजेस्ट करूँगा आपका स्टोरेज जितना खाली आप रख सकते हैं उतना स्टोरेज को खाली रखना, ज़्यादा यहाँ पर फुल करके रखने की ज़रूरत नहीं है। तो फुल करने से रैम उतनी अच्छी तरीके से वर्क नहीं करता है जितनी कि एक स्टोरेज फ्री होने पर रैम वर्क करता है। तो यार ये वाली बात है।
तो यार ज़रूर से एक बार ट्राई करना, आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो यार चलिए आज का ये वीडियो ख़त्म करते हैं यहीं पर ही। आपको अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उसके साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि हम इस तरह के आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर।